Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं हमारा मैथ्स का चैप्टर जिसका नाम है BOATS AND STREAM, और ये एक कंप्लीट सेशन होगा, इसके और पार्ट्स नहीं होंगे। इसी पार्ट में हम, अ, सारा के सारे कंसेप्ट भी क्लियर कर लेंगे और साथ ही साथ इसके क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कर लेंगे। शुरू करने से पहले मैं चाहता हूं कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह, अ, फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो शुरू करते हैं हमारे आज के कंसेप्ट से। अ, मैं पहले आपको बता दूं कि इस चैप्टर में आपको किस किस, अ, कीवर्ड से या फिर किस किस चीज़ से आपको डील करना होगा। सबसे पहला है स्पीड ऑफ बोट, जिसको हम स्पीड ऑफ मैन भी कहते हैं। अगर आपको स्पीड ऑफ मैन आता है क्वेश्चन में तो उसका मतलब यही है कि स्पीड ऑफ बोट की बात चल रही है। सेकंड चीज़ है स्पीड ऑफ स्ट्रीम। स्ट्रीम क्या होती है? अब देखिए, जैसे अगर आप, अ, एक सड़क पर चल रहे हैं तो किसी भी डायरेक्शन में आप जाएं, आपको एक, अ, फोर्स लगती है जिसको हम कहते हैं, अ, ग्रेविटेशन फोर्स, ठीक है। ग्रेविटेशन में क्या होता है कि अगर आप अपहिल चल, चल रहे हैं तो आपकी स्पीड, अ, डिक्रीज़ हो जाती है, और अगर आप डाउन हिल जा रहे हैं तो आपकी स्पीड इंक्रीज़ हो जाती है। ऐसा क्यों होता है कि आपकी स्पीड में ग्रेविटी ऐड हो जाती है। BOATS AND STREAM के केस में सड़क नहीं होती। BOATS AND STREAM के केस में क्या होता है, BOATS AND STREAM के केस में होती है कोई भी एक नदी या दरिया या कि-, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, जिसमें पानी बह रहा होता है और उसमें हमारी बोट जो है वो चलती है। अब इसमें क्या होता है, जैसे, अ, रोड पे होता था ना अपहिल, इसमें होती है अप स्ट्रीम। अपस्ट्रीम यानी पानी जो है वो बह रहा होगा आपकी बोट के अगेंस्ट। सपोज कर लीजिए आपकी बोट जो है इस डायरेक्शन में बह रही है और, अ, अपस्ट्रीम यानी आपकी बोट के अगेंस्ट, तो पानी का डायरेक्शन आ गया ये। तो इसमें क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है आप सामने की तरफ चल रहे हो और कोई एक ऐसी फोर्स है जो आपको सामने से धक्का दे रही है कि आप सामने की तरफ ना चल पाओ, अ, इसमें आपकी स्पीड होगी माइनस। तो अपस्ट्रीम में स्पीड क्या होती है, speed of boat minus speed of stream. वैसे ही डाउनस्ट्रीम के केस में क्या होगा, आपकी जो बोट होगी वो पानी के बहाव के साथ साथ बहेगी। तो एक आ गई आपकी बोट, ठीक है, उसकी स्पीड होगी कुछ, साथ में पानी भी जो है आपको पीछे से धक्का दे रहा होगा आपकी स्पीड और ज़्यादा बढ़ाने में, क्योंकि आप पानी के साथ बहाव के साथ साथ ही, अ, बह रहे हो, तो यानी डाउन स्ट्रीम में हो जाएगी आपकी speed of boat plus speed of speed, ठीक है। ये चीज़ें फिलहाल मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूँ, आपको ये फॉर्मूलाज रटने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको ऐसे भी जब क्वेश्चंस कराने लगूंगा मैं आपको ऐसे ही याद करा दूंगा कि अपस्ट्रीम में क्या होगा, डाउन स्ट्रीम में क्या होगा, ठीक है। तो जैसा कि मैंने लिखा है अपस्ट्रीम यानी अगेंस्ट द स्ट्रीम, ठीक है। अपस्ट्रीम को हम अगेंस्ट द स्ट्रीम भी कहते हैं क्योंकि आपकी बोट के अगेंस्ट आ रहा है ना पानी, आपकी बोट जिस डायरेक्शन में जा रही है उसके अगेंस्ट आ रहा है। और डाउन स्ट्रीम आ गया विद द स्ट्रीम, यानी जिस डायरेक्शन में आपकी बोट, अ, चल रही है पानी भी उसी डायरेक्शन में बह रहा है। अब मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चन रखूंगा जो कि होंगे कॉमन सेंस बेस्ड, ठीक है।
इन क्वेश्चंस का मकसद क्या है कि आपको फॉर्मूलाज रटने ना पड़े, ठीक है, आपको याद ना करना पड़े कि डाउन स्ट्रीम में ऐड होना था या अप स्ट्रीम में ऐड होना था, ये चीज़ें आपको रटनी ना पड़े। मैं आपको ऐसे ही कुछ कॉमन सेंस के बेस पर क्वेश्चन पूछूंगा जिससे आपको आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। अब देखिए, मेरा सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है कि अगर आप ड्राइव कर रहे हो स्ट्रेट रोड पे, ठीक है, एक नॉर्मल स्पीड पे सपोज कर लो कि 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे आप ड्राइव कर रहे हो, अचानक से एक अपहिल आ जाती है, ठीक है, अपहिल यानी कि अब आपकी गाड़ी को स्ट्रेट रोड से ऊपर की तरफ चढ़ना शुरू करना है। अब मुझे आप बताइए कि आपकी स्पीड इंक्रीज़ होगी या डिक्रीज़ होगी? स्ट्रेट रोड पे चल रही थी, अचानक से आपको पहाड़ी के ऊपर की तरफ चढ़ना है, तो आपकी स्पीड इंक्रीज़ होगी या डिक्रीज़ होगी? अगर आप कह रहे हो कि आपकी स्पीड डिक्रीज़ होगी तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। सेम चीज़ हम बोट के कंसेप्ट में भी लेंगे कि एक स्ट्रीम है, किसी डायरेक्शन में बह रही है। अब अप स्ट्रीम को आपने अप हिल से रिलेट करना है। अप स्ट्रीम यानी आपकी बोट अगर इस डायरेक्शन में बह रही है तो पानी का बहाव जो होगा वो इस डायरेक्शन में होगा, यानी आपकी जो स्पीड होगी बोट की वो डिक्रीज होगी, ठीक है। इसी से आप याद रख लीजिए, अप हिल में आपकी अगर गाड़ी की स्पीड डिक्रीज हो रही है तो अप स्ट्रीम में आपकी बोट की स्पीड डिक्रीज होगी। तो यही चीज़ मैंने लिखी है। अप हिल में आपकी स्पीड जो थी गाड़ी की वो तो चल रही थी नॉर्मल जब प्लेन रोड पे चल रही थी, जब अप हिल आया तो एक ग्रेविटेशनल फोर्स आ गई जिसने आपकी गाड़ी की स्पीड कम कर दी। वैसे ही अप स्ट्रीम में आपकी स्पीड बोट जो है नॉर्मल वाटर में नॉर्मल स्पीड पर चल रही थी, जैसे ही स्पीड की स्ट्रीम के अगेंस्ट यानी कि अप स्ट्रीम में आपकी बोट जाने लगी तो आपकी बोट की स्पीड जो है वो हो जाएगी डिक्रीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर आप एक स्ट्रेट रोड पर चल रहे हो और सडनली आप डाउन हिल चलने शुरू हो जाते हो तब आपकी स्पीड इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी? यानी आपकी गाड़ी एक स्ट्रेट रोड पर चल रही है और अचानक से ढलान आ गई, ठीक है, अब आपकी गाड़ी की स्पीड इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी? अगर आपका आंसर है कि इंक्रीज होगी क्योंकि ढलान के साथ साथ आपकी गाड़ी की स्पीड इंक्रीज होगी, आपको ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो आपकी गाड़ी की स्पीड में ऐड होगी, वही चीज़ आप लगाओगे डाउन स्ट्रीम में। Down hill down stream, up hill up stream, up में माइनस डाउन में प्लस, तो डाउन स्ट्रीम में speed of boat plus speed of stream, ठीक है। अब नेक्स्ट कंसेप्ट है कि अब आप सपोज कर लीजिए कि आप स्विमिंग कर रहे हो, अगर आप अगेंस्ट द स्ट्रीम यानी कि एक पहले एक तो सपोज कर लो पूल, पूल में जहाँ पर आप स्विमिंग कर रहे हो जहाँ का पानी जो है बहता नहीं है, एक जगह रुका रहता है, तो फॉर एग्जांपल आप 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से स्विम कर रहे हो तो आप इस डायरेक्शन में भी 10 किलोमीटर पर आवर से करोगे, इस डायरेक्शन में भी 10 किलोमीटर पर आवर से करोगे। क्यों? क्योंकि पानी रुका हुआ है। वहीं अगर आप एक खुले दरिया में स्विमिंग करोगे, ठीक है, जिसका बहाव जो है सपोज कर लो इस डायरेक्शन में जा रहा है, यानी कि इस डायरेक्शन में पानी का बहाव है, आप इस डायरेक्शन में स्विम कर रहे हो, यानी पानी के अगेंस्ट स्विम कर रहे हो, पहली चीज़ तो आ गई कि आपकी स्पीड डिक्रीज होगी होगी। अब मुझे एक चीज़ बताइए, अगर आप इस तरफ को जा रहे हो, पानी का बहाव इस तरफ को है, आप यहाँ से तैरते तैरते इस पोजीशन पर पहुँच गए, ठीक है, इस पोजीशन पर पहुँच गए, तो मैं ये चीज़ कह सकता हूँ कि बेशक पानी का बहाव इस तरफ को था, पर आपकी स्पीड पानी की स्पीड से ज़्यादा थी, तभी आप इस पोजीशन से लेके इस पोजीशन तक तैर पाए। अगर पानी की स्पीड आपकी स्पीड से ज़्यादा होती तो वो तो आपको बहा के साथ ले जाती ना। हमने सुना ना कितने एक्सीडेंट्स होते हैं जिसमें लोग बह जाते हैं क्योंकि उनकी जो स्पीड होती है वो पानी की स्पीड के अगेंस्ट ज़्यादा नहीं होती, तो वो पानी के बहाव के साथ बह जाते हैं। तो हमारा क्वेश्चन भी यही कह रहा है कि अगर आप ऊपर यानी पानी के अगेंस्ट स्विम करने के कैपेबल हो तो इसका मतलब है कि स्पीड किसकी ज़्यादा होगी, स्पीड होगी आपकी ज़्यादा, अगर आप कैपेबल हो पानी के अगेंस्ट स्विम करने के। अगर आप नहीं होगे तब किसकी स्पीड ज़्यादा होगी, तो वो चीज़ भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। अगर आप पानी के अगेंस्ट जो हो नहीं स्विम कर पा रहे हो तो इसका मतलब है कि पानी का जो बहाव है वो आपकी स्पीड से ज़्यादा है, जिसकी वजह से आप ऊपर की तरफ पानी के अगेंस्ट स्विम नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। अब आ जाते हैं इसके बेसिक कंसेप्ट पे कि हमें क्वेश्चन को प्रेजेंट कैसे करना है। हम स्पीड ऑफ बोट को मान लेंगे बी, स्पीड ऑफ स्ट्रीम को मान लेंगे एस, अप हिल को मान लेंगे यू, डाउन स्ट्रीम को मान लेंगे डी। अप हिल नहीं है, अप स्ट्रीम है एक्चुअली, वही अप हिल अप स्ट्रीम एक ही चीज़ है। अप हिल आ गया कार के केस में और अप स्ट्रीम आ गया बोट्स के केस में, ठीक है। अब हम देखते हैं इनके फॉर्मूलेज क्या होंगे। आपको रटनी नहीं है, सीधी सीधी हम कंसेप्ट पे आते हैं। अप स्ट्रीम जिसको हम रिलेट करेंगे अप हिल से, तो मैंने आपको बताया जब भी आपको अप जाना है यानी कि एक चढ़ाई करनी है तो आपकी स्पीड क्या होगी, हमेशा डिक्रीज होगी। तो स्पीड ऑफ बोट तो डिक्रीज हो रही है, स्पीड ऑफ बोट किसकी वजह से डिक्रीज हो रही है, स्ट्रीम की वजह से, क्योंकि पानी जो है वो नीचे की तरफ बह रहा है, आप पानी के अगेंस्ट जा रहे हो, तो स्पीड जो है आपकी वो पानी के बहाव की वजह से डिक्रीज हो रही है। तो बी माइनस एस आ गया आपके पास अप स्ट्रीम का फॉर्मूला। वैसे ही अगर हम डाउन स्ट्रीम की बात करें, डाउन स्ट्रीम में आप नीचे की तरफ तैर रहे हो और पानी का बहाव भी आपकी और ज़्यादा हेल्प कर रहा है आपको बहने में, तो डाउन स्ट्रीम में आ जाएगा बी प्लस एस, ठीक है। अब ये तो आ गया अपस्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम को बी और एस की फॉर्म में प्रेजेंट करना। बड़ी बार आपको क्वेश्चन आता है कि आपको अप स्ट्रीम की स्पीड दी होती है, डाउन स्ट्रीम की स्पीड दी होती है, बोला होता है कि बोट की स्पीड निकालो और स्ट्रीम की स्पीड निकालो। बड़े बार क्वेश्चन ऐसा भी आता है कि आपको ये दो स्पीड्स दी होती हैं और ये दो स्पीड निकालनी होती हैं। तो तब क्या होगा, ऐसे पार्ट में आपको सिर्फ एक चीज़ याद रखनी है कि जब हमें अपस्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम से जो है स्पीड निकालनी है तो हम डिवाइडेड बाय टू करेंगे। अब ये प्लस किस में आएगा माइनस किस में आएगा, मैं ये आपको याद ही करवा देता हूँ, आपको रटने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए मैंने आपको बताया कि जब भी एक बोट जो है किसी बहाव के अगेंस्ट बह रही है तो बहाव अगर 10 किलोमीटर पर आवर का है, हम ये अज्यूम कर सकते हैं कि बोट अगर इस बहाव के अगेंस्ट बह रही है तो इसकी स्पीड जो होगी वो 10 से बड़ी ही होगी। बोट की स्पीड स्ट्रीम से ज़्यादा होगी तभी तो वो बहाव के अगेंस्ट तैर पाएगी, ठीक है। तो अगर हमें स्पीड ऑफ बोट निकालनी है तो हम करेंगे प्लस। क्यों? क्योंकि स्पीड जो है बोट की ज़्यादा है स्ट्रीम से। तो प्लस किस किस में होगा? मैंने आपको बताया कि हमें अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम से स्पीड ऑफ बोट निकालनी है। स्पीड ऑफ बोट ज़्यादा होगी यानी प्लस आएगा। तो प्लस किस किस के बीच में आएगा? यू और डी के बीच में प्लस आएगा। और मैंने आपको एक चीज़ याद करने को कही थी कि टू हमेशा डिनोमिनेटर में आएगा, तो u plus d divided by two आ जाएगा हमारा स्पीड ऑफ बोट, ठीक है। प्लस क्यों आ रहा है? क्योंकि स्पीड ऑफ बोट हमेशा ज़्यादा होगी और कोई भी चीज़ अगर आपको इंक्रीज करनी है तो आप उसमें प्लस डालते हो। वैसे ही same concept, speed of stream boat से हमेशा कम होगी। ऐसे क्वेश्चंस में स्पीड ऑफ स्ट्रीम बोट से हमेशा कम होगी। और किसी भी चीज़ को अगर आपको डिक्रीज करना है, आप क्या ऐड करोगे? आप करोगे minus D minus U divided by two, ठीक है। तो ये रही सबसे पहली एग्जांपल आपकी स्क्रीन पर। हम इसे सॉल्व करेंगे जिससे हमारे जो कंसेप्ट हैं शायद थोड़े और ठीक ठीक हो जाएं। अब आपको फॉर्मूलेज भूल जाने हैं, फॉर्मूले जो मैंने आपको बताए वो भूल जाने हैं। बस आपको ये याद रखना है, अप अपस्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम में अगर हमें बोट और स्ट्रीम की स्पीड निकालनी हो तो हमें डिवाइडेड बाय टू करना है। बस ये चीज़ याद रखनी है, बाकी आपको कुछ नहीं रटना। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ कैसे हमें ये फॉर्मूलेज याद हो जाएंगे। स्पीड ऑफ बोट है हमारे पास ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर, यानी हमारे पास बी की वैल्यू आ गई twenty kilometre per hour. Speed of stream है पाँच kilometre per hour, speed of stream आ गई पाँच किलोमीटर पर आवर। आपको दिख रहा है बोट की स्पीड ज़्यादा है, स्ट्रीम की स्पीड कम है। तो ऐसे हमारा जो बोट्स एंड स्ट्रीम चैप्टर है इसमें हमेशा यही केस होगा कि बोट की स्पीड ज़्यादा होगी, स्ट्रीम की कम होगी। अब उन्होंने पूछा नेट स्पीड बतानी है कि भाई अपस्ट्रीम में क्या होगी। अब अपस्ट्रीम यानी आपको ऊपर की तरफ चढ़ना है, ऊपर की तरफ चढ़ना है यानी आपकी स्पीड कम होगी, तो अपस्ट्रीम की स्पीड आ गई बीस माइनस पाँच पंद्रह। वैसे ही डाउन स्ट्रीम की क्या स्पीड होगी? डाउन स्ट्रीम यानी पानी के बहाव के साथ आपने बहना है, तो डाउन स्ट्रीम की क्या हो जाएगी बीस प्लस पाँच which is equals to पच्चीस किलोमीटर पर आवर। आपने फॉर्मूले रटे भी नहीं, उसके बावजूद भी आपका आंसर आपकी नज़रों के सामने है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब इसमें कह रहा है कि बोट की जो अपस्ट्रीम में स्पीड है वो है ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर, बोट की डाउन स्ट्रीम में जो स्पीड है वो है फोर किलोमीटर पर आवर। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, ये नहीं कि आपने ट्वेंटी देखा, फोर देखा और फटाफट से ट्वेंटी प्लस फोर लगाना शुरू कर दिया, down stream speed of boat में ऐड होगा, ऐड कर दिया, स्पीड ऑफ स्ट्रीम में माइनस होगा, माइनस कर दिया, ये नहीं करना। क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया है उसे समझना है। मैंने आपको क्या बताया था, जब भी आप अगेंस्ट द स्ट्रीम जाओगे यानी अपस्ट्रीम जाओगे तो आपकी स्पीड होगी माइनस, क्योंकि जब भी आप पानी के बहाव के अगेंस्ट तैर रहे हो तो वो आपकी स्पीड को कम करेगा, ठीक है। तो यानी कि हमारी जो अपस्ट्रीम होगी स्पीड वो डाउन स्ट्रीम से कम होगी।
क्योंकि जब आप फॉर एग्जांपल आपकी स्पीड है दस, पाँच जो स्ट्रीम है उसकी स्पीड है पाँच, जब आप अपस्ट्रीम जाओगे यानी पानी के अगेंस्ट जाओगे तो वो आपकी स्पीड को कम करेगा, तो आपकी नेट स्पीड आएगी दस माइनस पाँच, आपकी अपस्ट्रीम आ गई पाँच, वही आपकी स्पीड है दस, स्ट्रीम की स्पीड है पाँच, आपने स्ट्रीम के साथ साथ ही बहना है, तो ये पाँच जो होंगे आपकी स्पीड में ऐड हो जाएंगे, तो आपकी डाउन स्ट्रीम आएगी पंद्रह। तो ये क्वेश्चन मैंने स्पेशली इसलिए कंफ्यूज करने के लिए डाला है क्योंकि यहाँ पर मैंने अपस्ट्रीम जो दिया है वो 20 किलोमीटर, यानी मैंने अपस्ट्रीम जो है वो डाउन स्ट्रीम से ज़्यादा दिया हुआ है, जो कि पॉसिबल नहीं है, कभी भी पॉसिबल नहीं है। ऐसा क्वेश्चन अगर आपको आ रहा है पेपर में जिसमें अपस्ट्रीम जो है आपकी डाउन स्ट्रीम से ज़्यादा दी गई है, आप सीधा सीधा आंसर मार्क करोगे, क्वेश्चन आगे आप कंटिन्यू करोगे ही नहीं, मतलब क्वेश्चन आप पढ़ोगे ही नहीं आगे कि क्या पूछा हुआ है। आपने देखा कि अपस्ट्रीम की स्पीड डाउन स्ट्रीम से ज़्यादा है, जो कि पॉसिबल नहीं हो सकता, तो कैन नॉट बी डिटर्मिन्ड हमारा फाइनल आंसर होगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बोट की डाउन स्ट्रीम में स्पीड है 20 किलोमीटर पर आवर, अपस्ट्रीम में स्पीड है 4 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। डाउन स्ट्रीम की ज़्यादा होनी चाहिए अपस्ट्रीम से, जो कि यहाँ पर दिख रहा है, तो हम ये क्वेश्चन कंटिन्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज़ उन्होंने कहा है स्पीड ऑफ बोट बताओ, स्पीड ऑफ स्ट्रीम बताओ। अब मैंने आपको क्या कहा था, जब भी हमें डी और यू से स्पीड ऑफ बोट और स्पीड ऑफ स्ट्रीम निकालनी होती है तो हम पहले तो डिवाइड करेंगे टू से, जो भी फाइनल सम या माइनस होगा उसको हम डिवाइड करेंगे टू से। अब मुझे बताओ बोट की स्पीड ज़्यादा होगी या स्ट्रीम की स्पीड ज़्यादा होगी? बोट तैर पाएगी अगर स्ट्रीम के अगेंस्ट, जो कि इस क्वेश्चन, इस चैप्टर में होगा ही होगा, तो बोट की ही स्पीड ज़्यादा होगी। तो जिस केस में ज़्यादा आ रहा है उस केस में हम करेंगे ऐड, तो D plus U divided by two किसकी स्पीड आएगी, D plus U divided by two आएगी हमारी स्पीड ऑफ बोट, ठीक है। तो स्पीड ऑफ बोट क्या आ गई, ट्वेंटी प्लस फोर यानी कि twenty four divided by two which is equals to बारह। अब बात करते हैं स्ट्रीम की, तो स्ट्रीम की स्पीड हमेशा बोट की स्पीड से कम होगी। कम के लिए हम माइनस का इस्तेमाल करेंगे और टू से तो डिवाइड करना ही करना है, तो twenty minus four divided by two is equals to eight kilometre per hour होगी हमारी स्पीड ऑफ स्ट्रीम, ठीक है। कोई फॉर्मूला नहीं रट्टा, बस आपने ये चीज़ ध्यान रखी कि, अ, डी और यू के केस में हम डिवाइड बाय टू करेंगे, और कुछ याद नहीं रखा, बाकी सारा कॉमन सेंस के बेस पे कर दिया। अब एक चीज़ आ गई कि हम ये अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम कर रहे हैं, ये बेसिकली है क्या, ये होती है हमारी स्पीड, ठीक है, speed of boat. For example आप 10 की स्पीड से बोट को चला रहे हो और स्ट्रीम की स्पीड है 5, अगर आपको स्ट्रीम के अगेंस्ट जाना है तो आपकी नेट स्पीड हो जाएगी 10 माइनस पाँच, क्योंकि आप स्ट्रीम के अगेंस्ट जा रहे हो। तो ये जितना भी अभी तक हमने पढ़ा ये हम स्पीड की बात कर रहे थे। स्पीड का यूज़ आ रहा है कहाँ, जब भी स्पीड की बात चल रही है तो वहाँ पर डिस्टेंस और time का हमेशा जिक्र होगा, ठीक है। स्पीड की जब भी बात चल रही है वहाँ पर डिस्टेंस और time का जिक्र होगा। तो हम अपने फॉर्मूलेस पर आते हैं। Time अगर हम अपस्ट्रीम की बात करें तो distance upstream divided by speed upstream होगा, ठीक है। तो स्पीड अपस्ट्रीम मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी, पानी के अगेंस्ट जा रहे हो तो बी माइनस एस होगी। ये u multiplied by B minus S नहीं है, ये मैंने u की वैल्यू दी हुई है कि u is equals to B minus S, ठीक है। इसे कंफ्यूज नहीं कर देना, मैं आपको फिर से लिख के बता देता हूँ कि हमारा time हो जाएगा अपस्ट्रीम के लिए distance divided by boat, speed of boat minus speed of stream, ठीक है। नेक्स्ट आ गया कि डाउन स्ट्रीम के लिए क्या हो जाएगा, distance divided by speed down stream. ये डी है डिस्टेंस के लिए, ये डी है स्पीड डाउन स्ट्रीम के लिए, ठीक है। अब स्पीड डाउन स्ट्रीम का फॉर्मूला क्या होता है, डाउन स्ट्रीम यानी आपकी स्पीड में स्ट्रीम की स्पीड ऐड होगी। तो बेसिकली ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, time down stream is equals to distance upon B, यानी boat of speed of boat plus speed of stream. तो बस यही दो फॉर्मूले हैं जिस पर हमें हमारा सारा चैप्टर सॉल्व करना है, ठीक है। अब आ जाते हैं हमारे क्वेश्चन की सीरीज पर। वन बाय वन हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। और मैं आपको कोई फॉर्मूला रटने के लिए नहीं कहूँगा, हम सिर्फ अपनी कॉमन सेंस पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Boat goes six kilometre an hour in still water, यानी कि स्पीड ऑफ बोट की बात चल रही है सिक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है। It takes thrice as much time in going the same distance against the current comparison to the direction of current. Against the current यानी अपस्ट्रीम और डायरेक्शन ऑफ करंट यानी डाउनस्ट्रीम। ये इन्होंने time की बात की है, time कहाँ है, time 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 time, ये रहा। Time की बात की है कि ये अगर हम अपस्ट्रीम की बात करें कि अपस्ट्रीम में वो तीन गुना ज़्यादा time ले रहा है as compare to down stream. अगर डाउन स्ट्रीम में वो एक सेकंड का time लेगा, जस्ट सपोज कर लीजिए एक सेकंड का time लेगा, तो अपस्ट्रीम जाने में वो तीन सेकंड का time लेगा। ये भी ऑब्वियस सी बात है कि डाउन स्ट्रीम में अगर आपको एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुंचना है, एक तो आपकी बोट बोट की स्पीड, दूसरा जो डाउन स्ट्रीम आप पानी के बहाव के साथ बह रहे हो तो पानी का बहाव आपकी स्पीड को और ज़्यादा बढ़ाएगा, तो आपको कम time लगेगा। अब हम इस time की रेशो को कन्वर्ट कर देंगे स्पीड की रेशो में। स्पीड की रेशो आ गई हमारे पास one is to three. Speed of boat आ गई हमारे पास सिक्स किलोमीटर पर आवर। You और डी के फॉर्मूले से हम स्पीड ऑफ बोट निकालेंगे। स्पीड ऑफ बोट हमेशा ज़्यादा होगी, तो यानी U plus D divided by two. तो U plus D, speed की बात चल रही है तो हमने स्पीड को उठाया, four units divided by two which is equals to two units. Two units की वैल्यू है स्पीड ऑफ बोट। क्वेश्चन में स्पीड ऑफ बोट की वैल्यू है सिक्स किलोमीटर पर आवर, यानी टू यूनिट्स की वैल्यू आ गई सिक्स किलोमीटर पर और। हमारे पास अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम स्पीड थी वन इज टू थ्री ठीक है? नेक्स्ट चीज क्या की हुई है? Find the speed of current. Speed of current कम होगी, यानी कि D minus U divided by two, क्योंकि डाउन स्ट्रीम हमेशा अपस्ट्रीम से ज़्यादा होती है। तो three minus one divided by two की वैल्यू आ गई हमारे पास two divided by two which is equals to one unit. Two unit की वैल्यू है सिक्स किलोमीटर पर और वन यूनिट की वैल्यू होगी six divided by two which is equals to three kilometre per hour. तो हमारा ऑप्शन बी आ गया हमारा फाइनल आंसर। ठीक है, चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। A boat travels downstream for 14 kilometer and upstream for 19 kilometer. Downstream जा रही है वो 14 किलोमीटर, ये डिस्टेंस है, किलोमीटर पर और लिखा होता तो स्पीड होता, ठीक है, ये डिस्टेंस है। अपस्ट्रीम जा रही है 9 kilometre. If the boat took total 5 hours for its journey, ये पूरा डिस्टेंस कवर करने में बोट ने लिए 5 घंटे। What is the speed of river flow if the speed of boat in still water is 5 kilometre per hour? तो स्पीड ऑफ बोट आ गई हमारे पास 5 किलोमीटर पर आवर। अब हमें एक चीज़ पता है कि टोटल जर्नी का time लग रहा है 5 आवर्स का, डिस्टेंस अपॉन स्पीड इसका प्लस इसका 5 आवर के बराबर आएगा। तो हम काम करना शुरू करते हैं। तो ये आया हमारा distance divided by speed downstream, यानी कि speed of boat plus speed of stream, और ये आया हमारा distance divided by speed upstream, जिसमें हमने माइनस लगाया है। और टोटल उसको time लग रहा था 5 घंटे का, तो ये वाला time प्लस ये वाला time आ गया हमारा 5 घंटे के बराबर। तो हमने अगर स्पीड ऑफ बोट जो कि 5 किलोमीटर पर आवर है वो उसकी वैल्यू पुट कर दी, हमारे पास ऐसी इक्वेशन बन गई। अब बस क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। डिनोमिनेटर में a plus b a minus b की जब मल्टीप्लिकेशन होगी, एलसीएम ले रहा हूं मैं, एलसीएम पता ना आपको कैसे लेते हैं, a plus b a minus b आ जाएगा हमारे पास, फॉर्मूला होता है a square minus b square, यानी कि 25 माइनस स्पीड ऑफ स्ट्रीम का स्क्वायर, ये इस तरफ मल्टीप्लाई होगा 14 इंटू फाइव, यानी कि 140 का हाफ 70 माइनस 14 एस, एस आ गया speed of stream, plus 9 into five, nine five ज़ा forty five plus nine S S speed of stream, ठीक है, ये है बराबर 5 के। जब हम इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, 70 में 45 ऐड करने हैं और minus fourteen S speed of stream में 9 स्पीड ऑफ स्ट्रीम हमें माइनस करनी है, तो हमारे पास रिजल्ट क्या आएगा, 115 minus 5 speed of stream divided by 25 minus speed of stream का स्क्वायर इज इक्वल्स टू 5। ऐसी आ गई हमारे पास इक्वेशन। अब हम इसे सॉल्व करेंगे। हम क्या करेंगे, ऊपर वाले जो हमारा न्यूमिनेटर है उसमें से 5 कॉमन ले लेंगे। जब हमने 5 कॉमन लिया हमारे पास आया कुछ ऐसा, फाइव से फाइव काट दिया, हमारे पास इक्वेशन बची कुछ ऐसी, 23 minus speed of stream divided by twenty five minus speed of stream का स्क्वायर इज इक्वल्स टू वन। जब ये इस तरफ जाएगा तो 23 minus speed of stream is equals to 25 minus speed of stream का स्क्वायर बन जाएगा। अब ये बनेगी quadratic equation, speed of stream का square minus speed of stream minus two is equals to zero. अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन का इस पे कंसेप्ट लगाएगा, लगेगा। माइनस माइनस में रूट्स होती हैं हमारे पास, प्लस माइनस, तो हमारी माइनस वाली तो स्पीड ऑफ स्ट्रीम हो नहीं सकती, हमें प्लस पे काम करना होगा, पर फिलहाल रूट्स हमें दोनों निकालनी है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का कंसेप्ट आप लगाओगे, आपको देखते ही पता चल जाएगा हमारी रूट्स आएंगी प्लस टू माइनस वन, यानी कि ये रूट्स क्या हैं, उधर एक्स होता था ना, इधर एक्स की जगह एस एस है, तो स्पीड ऑफ स्ट्रीम की वैल्यू आ गई है एक प्लस टू एक माइनस वन। माइनस वन वाली तो पॉसिबल है नहीं स्पीड, तो प्लस टू आ गई हमारी स्पीड ऑफ स्ट्रीम। तो यही तो पूछा उन्होंने, स्पीड ऑफ रिवर फ्लो, तो प्लस टू यानी कि टू किलोमीटर पर आवर आ गया हमारा फाइनल आंसर। ये था लंबा वाला मेथड। अब मैं आपको एक शॉर्टकट भी बता देता हूँ। हमारे पास क्वेश्चन में था कि चौदह किलोमीटर वो जा रही है डाउन स्ट्रीम प्लस नौ किलोमीटर वो जा रही है अपस्ट्रीम, ठीक है, ये स्पीड है, ये जो नीचे है ये स्पीड है, ठीक है, तो टोटल उसको लग रहे हैं पाँच घंटे, ठीक है। अब हमें स्पीड ऑफ बोट भी दी हुई है जो कि है फाइव किलोमीटर पर आवर। हमें पता है स्पीड ऑफ स्ट्रीम जो है वो स्पीड ऑफ बोट से ज़्यादा तो हो नहीं सकती, तो हमारा ये वाला ऑप्शन और ये वाला ऑप्शन ऐसे ही एलिमिनेट हो गया। स्पीड ऑफ बोट अगर स्पीड ऑफ स्ट्रीम के बराबर होगी तो हमारी बोट जो है वो तो एक ही जगह रुकी रहेगी, तो हमारा ऑप्शन जो है ये वाला भी एलिमिनेट हो गया। हमारे पास बचा एक ये ऑप्शन, एक ये ऑप्शन। सबसे पहले हम थ्री पुट करके देख लेते हैं, ठीक है। वैसे तो टू पुट करना चाहिए, पर चलो मैं आप एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, मुझे पता है कि टू किलोमीटर पर और आंसर है, फिलहाल मैं थ्री पुट करके आपको दिखा देता हूँ। हमने यहाँ पुट किया थ्री किलोमीटर पर आवर, तो हमारे पास डाउन स्ट्रीम आ गया एट, अप स्ट्रीम आ गया फाइव माइनस थ्री टू। अब ये वैल्यूज हम पुट करेंगे यहाँ पर। डी पे जब आप एट पुट करोगे और यू पे जब आप टू पुट करोगे तो हमारी वैल्यूज क्या आएंगी, fourteen divided by eight is equals to one point seven five और nine divided by two is equals to four point five, यानी हमारा फाइनल आंसर आ रहा है टू फाइव चार एक पाँच सिक्स पॉइंट टू फाइव। पर हमें फाइनल आंसर तो चाहिए फाइव, यानी कि ये वाला ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया। जो हमारा ऑप्शन बचा वो आप स्पीड ऑफ स्ट्रीम में पुट करोगे, आपके पास स्पीड ऑफ स्ट्रीम आ जाएगी टू किलोमीटर पर आवर, तो स्पीड डाउन स्ट्रीम हो गई सेवन, अप स्ट्रीम हो गई आपकी थ्री, तो डी और यू की वैल्यू जब आप इधर पुट करोगे आपका डेफिनेटली आंसर आ जाएगा। ये है हमारा शॉर्टकट का मेथड। तो इसी मेथड से आपको हमेशा क्वेश्चन सॉल्व करने हैं अगर ऐसा क्वेश्चन आता है, ठीक है।
चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो हमारा क्वेश्चन कह रहा है Ram goes downstream with a boat to some destination and returns up hill to his original place in six hour. तो आपने एक लाइन बना दी ए और बी। राम था पहले इस पोजीशन पर, वो डाउन हिल गया फिर अप हिल गया, टोटल उसको time लगा छः घंटे का, ये वाला। If the speed of boat in still water is this and speed of stream is this respectively लिखा हुआ है, तो, uh, find the distance of destination from the starting point, यानी कि हमें ए बी का डिस्टेंस निकालना है। तो आप एक चीज़ देख सकते हैं कि A B divided by downstream plus A B divided by upstream is equal to six और डाउन स्ट्रीम क्या होगा ट्वेल्व प्लस फाइव यानी कि सेवनटीन, अपस्ट्रीम क्या होगा ट्वेल्व माइनस फाइव यानी कि सेवन। ठीक है, तो हमें निकालने हैं ए बी का, अ, डिस्टेंस। अब हम क्या करेंगे, ए बी कॉमन ले लेते हैं। तो ए बी हमने कॉमन लिया, हमारे पास कुछ ऐसी इक्वेशन बन गई। अब हम करेंगे, अ, एलसीएम लेंगे, सेवन सेवन ज़ा, डिनोमिनेटर में हमारा आ गया one hundred nineteen, seven plus seventeen आ गया न्यूमिनेटर में which is equals to six. Seventeen में जब आप सेवन ऐड करोगे आपके पास न्यूमिनेटर आ गया ट्वेंटी फोर, डिनोमिनेटर है एक सौ उन्नीस, इस तरफ है सिक्स, सिक्स फोर ज़ा, ए बी की वैल्यू आ गई एक सौ उन्नीस डिवाइडेड बाय चार विच इज इक्वल्स टू टू ज़ा एट और thirty nine, almost twenty nine point seven five kilometre, हमारा ऑप्शन डी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। A ship sails 30 kilometre of river toward upstream in 6 hour, यानी कि 30 किलोमीटर है, 6 और हमारे पास time है, तो स्पीड अपस्ट्रीम हमारे पास आ गई, अ, सिक्स फाइव ज़ा फाइव किलोमीटर पर आवर। कुछ नहीं किया मैंने, डिस्टेंस अपॉन time का बा-, अ, फॉर्मूला लगाया। डिस्टेंस अपॉन time क्या होता है, स्पीड। अब ये कौन सी स्पीड है, अपस्ट्रीम की, तो स्पीड अपस्ट्रीम लिख दी मैंने 5 kilometre per hour. How long will it take to cover the same distance downstream if, uh, the speed of current is 1/4 the speed of boat in still water. ठीक है, स्पीड की बात चल रही है बोट और करंट की। स्पीड ऑफ बोट इन्होंने दिया है कि स्पीड ऑफ बोट अगर 4 यूनिट है तो 4 यूनिट का 1/4 हमारे पास स्पीड ऑफ करंट आ जाएगा। अब ये बात चल रही है कि स्पीड ऑफ, अ, बोट आ गई हमारे पास 4 यूनिट्स की, स्पीड ऑफ करंट आ गई हमारे पास 1 यूनिट की। अपस्ट्रीम कैसे निकलेगा, speed of boat minus speed of current, क्योंकि अपस्ट्रीम यानी स्पीड कम हो रही है। 3 यूनिट्स की हमारे पास वैल्यू आई है 5 किलोमीटर पर आवर। अब नेक्स्ट चीज उन्होंने पूछी हुई है, अ, how long will it take to cover the same distance downstream. तो स्पीड डाउनस्ट्रीम क्या होगी, 4 प्लस 1 5 यूनिट्स।
हमारे पास थ्री यूनिट हैं, अगर फाइव किलोमीटर पर और वन यूनिट हो जाएगा हमारे पास फाइव डिवाइडेड बाई थ्री और फाइव यूनिट हो जाएगा हमारे पास five divided by three into five यानी कि twenty five by three kilometre per hour. ये आई स्पीड डाउन स्ट्रीम। हमारे पास डिस्टेंस कितना है, तीस। डिस्टेंस अपॉन स्पीड का फॉर्मूला लगा के time निकाल लेना है। तो डिस्टेंस है हमारे पास थर्टी, स्पीड है हमारे पास ट्वेंटी फाइव बाई थ्री। हम इस थ्री को ऊपर ले जाएंगे, हमारी इक्वेशन बन जाएगी कुछ ऐसी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, सिक्स थ्री ज़ा एटीन डिवाइडेड बाय फाइव यानी कि थ्री पॉइंट सिक्स आवर्स हमारा आ गया time, which is option D. बस इतना ही है और कुछ बड़ा कंसेप्ट नहीं है, कुछ इसमें वो रटने वाला कुछ नहीं है, सिर्फ समझने वाला है। फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है और अपना आंसर निकालते जाना है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। A boat goes 48 kilometer upstream, 36 kilometer downstream in 11 hour, यानी कि 48 kilometer upstream, 36 kilometer downstream in 11 hours. It goes 36 kilometer upstream and 48 kilometer downstream in 10 hour. तो हमें बतानी है speed of stream, speed of stream, ठीक है। ये जो है यू और डी, ये डिस्टेंस है, ये स्पीड नहीं है, ठीक है। यहाँ पे किलोमीटर दिया हुआ, अगर किलोमीटर पर आवर दिया होता तो स्पीड होती, ठीक है। अब हम इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, ऐसे हम बना लेंगे इक्वेशंस। ये हमारे पास time है तो हमने डिस्टेंस अपॉन स्पीड की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। यू और डी जो है ये है स्पीड। अब हमें क्या करना है कि यू हमारे पता है कि speed of boat minus speed of stream होती है, डी हमें पता है speed of boat plus speed of stream होती है। दो इक्वेशंस हैं, दो वेरिएबल्स हैं, तो इक्वेशंस में आप दो इक्वेशंस बनेंगी, उससे आप u और d की वैल्यू निकालोगे। U होता है आपके पास speed of boat minus speed of stream, d होता है आपके पास speed of boat plus speed of stream. ये सब फॉर्मूलाज वगैरह लगा के आपके पास स्पीड ऑफ स्ट्रीम आएगी। ये है आपके पास पहला ऑप्शन, अगर आप इससे करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई आपको नहीं रोक रहा। मैं आपको सीधा बताने जा रहा हूँ हमारा ट्रिक का मेथड, ठीक है। ट्रिक का मेथड जो है वो टोटली एनालाइज करने के बेस पर है। अब आप देखिए, हमें u की एक ऐसी वैल्यू डालनी है जो 48 को डिवाइड कर दे, d की एक ऐसी वैल्यू डालनी है जो 36 को डिवाइड कर दे, हमारे पास 11 आ जाए, ठीक है, इन दोनों का एडिशन। साथ ही हमें u की एक ऐसी वैल्यू डालनी है जो 48 को तो डिवाइड कर ही रहा था, साथ ही साथ वो 36 को भी डिवाइड कर दे, ठीक है। साथ ही हमें d की एक ऐसी वैल्यू डालनी है जो इधर 36 को तो डिवाइड कर ही रहा था, साथ ही साथ वो 48 को डिवाइड कर दे। ऐसी वैल्यूज डालो, इनका एडिशन हो और हमारे पास 10 आ जाए। ये सुनने में आपको बड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा कि ऐसी वैल्यूज हम कैसे निकालेंगे। अब मैं आपको बता देता हूं कि ये वैल्यूज कैसे निकलेंगी।
हमें यू में 48 और 36 डिवाइड करना है। ये किस किस से? 2 से डिवाइड हो सकते हैं, 4 से डिवाइड हो सकते हैं, सिक्स के टेबल में जा सकते हैं, 8 के टेबल में 36 नहीं आता तो 8 के टेबल में नहीं होगा, उसके बाद सीधा 12 के टेबल में जा सकते हैं। ठीक है, ये चार टेबल हैं जो हम यू में वैल्यू डालें तो हमारी ये वैल्यू आ जाए 48 और 36 दोनों को डिवाइड करने वाली। सेम चीज़ हम डी के लिए भी अप्लाई करेंगे। अब एक चीज़ देखिए, अगर आप यू पे 2 की वैल्यू डालते हो तो इधर आ जाएगा हमारा 24, आगे दिया हुआ है हमें प्लस, तो 24 में आप ऐसा क्या प्लस करोगे कि हमारा जो सम है वो 11 आ जाए, तो ऐसा तो कुछ भी प्लस नहीं हो सकता, यानी 2 की वैल्यू एलिमिनेट हो गई। नेक्स्ट हम 4 ऐड करके देखते हैं। अगर हमने यहाँ पर 4 डाला तो ऊपर आ गया हमारा इस पोजीशन पे 12, यहाँ पर अगेन 11 जो है छोटा नंबर है तो हम 4 भी यूज नहीं कर सकते, तो हमारे 4 की भी वैल्यू होगी कट। अब हम थर्ड चीज डालेंगे यू में 6 की वैल्यू, 6 की वैल्यू डाली तो सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट पॉसिबल है। ठीक है, हमारे इस फ्रैक्शन की वैल्यू आ जाएगी 8 अगर हम यू में 6 की वैल्यू डालें। तो इससे क्वेश्चन कंटिन्यू करके देखते हैं। यू में हमने वैल्यू भर दी 6 की, ठीक है, इस फ्रैक्शन की वैल्यू आ गई 8, इस फ्रैक्शन की वैल्यू आ गई 6। अब 8 में कितना आप ऐड करोगे कि 11 आएगा, 8 में आप 3 ऐड करोगे तो 11 आएगा। तो 3 लाने के लिए आप डी में 12 की वैल्यू ऐड करोगे, 12 divided by 36 divided by 12 ही तो 3 बनता है। तो डी में हम अगर इस जगह 12 की वैल्यू ऐड करें तो 12, 48 डिवाइडेड बाय 12 हमारे पास इस फ्रैक्शन की वैल्यू आ जाएगी 4, 6 प्लस 4 10 आ रहा है, 8 प्लस 3 11 आ रहा है, यानी हमारा जो यू है 6 की वैल्यू को सेटिस्फाई कर रहा है, डी जो है 12 की वैल्यू को सेटिस्फाई कर रहा है। हमारे पास हमारी वैल्यूज आ गई। यू की वैल्यू है 6 किलोमीटर पर आवर, डी की वैल्यू है 12 किलोमीटर पर आवर। हमारा डी जो है यू से बड़ा आ रहा है, तो इसी से ही हम देख सकते हैं कि हमारा क्वेश्चन काफ़ी हद तक सही आ रहा है। अब सिंपल वही वाला फॉर्मूला लगाना है, मैंने आपको बताया था यू और डी से अगर आपको स्पीड ऑफ स्ट्रीम निकालनी है तो सबसे पहले तो डिवाइड में 2 तो आएगा ही आएगा। स्पीड ऑफ स्ट्रीम कम होती है यानी माइनस आएगा। डी से हम यू माइनस करेंगे, डी है हमारे पास 12, 12 से आप 6 माइनस करोगे आपके पास बचेगा 6, उसको आप 2 से डिवाइड करोगे स्पीड ऑफ स्ट्रीम आ जाएगी 3 किलोमीटर पर आवर, विच इज ऑप्शन सी। ठीक है, कुछ नहीं किया हमने, एक बार फिर बता देता हूं। हमने सबसे पहले देखा u की एक ऐसी वैल्यू जो 48 और 36 को डिवाइड करती हो, उससे हमारे पास u की वैल्यू आई 6, 6 इंटू एट होता है हमारे पास 48, तो इस पूरी फ्रैक्शन की वैल्यू आ गई 8। अब इस फ्रैक्शन को भूल जाओ, 11 में से हमने 8 माइनस किए तो हमारे पास आई वैल्यू 3, जो कि इस फ्रैक्शन की वैल्यू होनी चाहिए थी। 36 को आप डी, डी से डिवाइड करो, आपके पास रिजल्ट 3 आना चाहिए। ऐसा कब होगा? जब डी की वैल्यू होगी 12।
वही 12 वैल्यू हमने यहाँ पुट की, 6 वैल्यू हमने यहाँ पुट की, हमारी ये वाली इक्वेशन भी सेटिस्फाई होगी। तो u की वैल्यू हमारी 6, d की वैल्यू हमारी 12, इन दोनों इक्वेशंस को सेटिस्फाई कर दी थी, उसके बेस पे हमने आगे की कैलकुलेशंस कर ली, सिंपल। सो ये रहा हमारा आज का last question. Boat takes 26 hours for travelling downstream from point A to point B and coming back to point C. Point A से बी डाउनस्ट्रीम में जा रही है एक बोट और वापस आ रही है पॉइंट सी पे रुक रही है, जो कि मिडवे है बिटवीन ए एंड बी, यानी अगर ये डी डिस्टेंस है तो ये भी डी डिस्टेंस होगा। If the speed of stream is 4 kilometre per hour and speed of boat in still water is 10 kilometre per hour, what is the distance between A and B? अब देखिए, सबसे पहले बोट ने आना है ए से लेके बी तक, यानी हमारे पास डिस्टेंस आ गया two D divided by downstream आ रही है, स्पीड ऐड होंगी 14, ठीक है। नेक्स्ट बी से लेके सी तक जा रही है, यानी अपस्ट्रीम जा रही है और डिस्टेंस कवर कर रही है डी का, और अपस्ट्रीम में स्पीड होगी माइनस, यानी आ गया 6। टोटल कितना time ले रही है? टोटल ले रही है वो 26 आवर्स इस पूरे डिस्टेंस को कवर करने में। तो हमारी इक्वेशन कुछ ऐसी आ जाएगी, two D divide by fourteen plus D divided by six is equals to twenty six. हमने डी कॉमन ले लिया, two divide by fourteen plus one by six is equals to twenty six, one by seven, D seven six forty two, six plus seven is equals to twenty six, छः सात प्लस छः होता है तेरह divided by forty two is equals to twenty six, और डी से मल्टीप्लिकेशन होनी है 2, तो हमारे पास डिस्टेंस आ गया forty two into two is equals to eighty four. ये है डी की वैल्यू। उन्होंने पूछा है what is the distance between A and B. तो क्वेश्चन के स्टार्टिंग में हमने देखा था कि बी और सी के बीच डी, डी का डिस्टेंस है, सी और डी के बीच डी का डिस्टेंस है, यानी ए और बी के बीच 2 टाइम्स डी आएगा। 84 को आप डबल करोगे तो आपके पास आ जाएगा 168 kilometre, which is option D. बस क्वेश्चन दिखने में आपको बहुत बड़े-बड़े लगेंगे, पर क्वेश्चन होंगे बहुत ज़्यादा आसान। तो इसी के साथ हमारे बोट्स एंड स्ट्रीम के सारे कंसेप्ट होते हैं ख़त्म। मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारे कंसेप्ट समझ आए। आपको फॉर्मूलेज भी रटने की ज़रूरत ना पड़ी हो तो ज़्यादा बेटर है, पर अगर 2-4 फॉर्मूलेज हैं अगर आप रट भी लो तो, तो भी ठीक है। कोशिश तो मैंने यही की है कि आपको रटने की ज़रूरत ना पड़े। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। इसी के साथ आपका बोट्स एंड स्ट्रीम पूरा चैप्टर होता है ख़त्म। Thank you so much.